Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग Biochemistry एंड Clinical Pathology का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर वन, है ना। चैप्टर थर्ड किसके बारे में बातें करने वाला है? proteins के बारे में। proteins किसकी बनी होती है? amino acids की। तो यहां पर amino acids की भी बातें होंगी, ठीक है ना। प्रोटीन के क्लासिफिकेशन की बातें होंगी, amino acids की क्लासिफिकेशन की बातें होंगी, काफी सारी चीजें हैं, उनके बायोलॉजिकल रोल के बारे में बातें होंगी, कुछ बीमारियां जो हो जाती हैं उसके बारे में बातें होंगी। तो अपने जो कोर्स में है उसमें सबसे पहले हमें क्या पढ़ना पड़ेगा? amino acids, है ना। हेडिंग में सबसे ऊपर प्रोटीन दे दिया। प्रोटीन को समझने के लिए हमें amino acids को समझना जरूरी है, तो इसीलिए पहला लेक्चर हमने अमीनो एसिड का रखा है, ठीक है ना। अब अमीनो एसिड में हमें क्या क्या लेना पड़ेगा, उसकी डेफिनेशन है, क्लासिफिकेशन। देखो अमीनो एसिड का बता दूं मैं, क्लासिफिकेशन कई तरीके से पॉसिबल है, स्पष्ट बात, लेकिन अपने कोर्स में साफ-साफ लिखा है हमें उसका बाय केमिकल नेचर और न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो क्लासिफिकेशन है, यही दो क्लासिफिकेशन करने हैं। फिर बता दे रहा हूं इस बात को मैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स होंगे और यहां पे हम देखेंगे इसका बायोलॉजिकल रोल, हमारे बॉडी में इनके क्या-क्या रोल है। स्टार्ट करें, चलो आते हैं। तो सबसे पहले amino acids. तो देखो मैं बता दूं मैं, amino acids और प्रोटीन का आपस में क्या रिश्ता है, ठीक है, समझते हैं इसको हम लोग। अमीनो एसिड और प्रोटीन का आपस में क्या रिश्ता है? amino acids, ठीक है। देखो यहां बता दे रहा हूं, बार बार रिपीट नहीं करेंगे इस बात को हम लोग। अमीनो एसिड से जुड़ करके क्या बनते हैं? proteins बनते हैं। यानी कि जो बात मैं हमेशा समझाता आता हूं कि जैसे कि मान लो छोटे छोटे छल्ले, कुछ बातें याद आई होंगी, इनको तुम लोग क्या कहोगे? छल्ले। यही छल्ले जब आपस में मिल जाएंगे, अब तुम इसको क्या कहोगे? रिंग कहोगे, चेन कहोगे। क्या कहोगे? रिंग, रिंग नहीं, सॉरी, चेन कहोगे। रिंग तो ये थी, ये क्या थी? रिंग्स थी हमारे पास। अब यहां पर क्या आ गई? ये चेन हो गया। तो इसको हम लोग क्या नाम देते हैं? ये चेन हो गया है, ये पॉली मतलब बहुत सारे आपस में मर्ज होकर के बने, तो हम लोग क्या बोलते हैं इसको? पॉलीमर। बातें याद आ रही होंगी, ये बातें अभी इसलिए बता दे रहा हूं कि बार बार रिपीट होंगी बातें ये, ठीक है ना। और amino acids क्या हो गए? मोनो, है ना, तो ये हो गए मोनोमर। तो मोनोमर से जुड़ करके कोई बड़ी चीज जब बनती है तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? पॉलीमर। तो protein is the polymer of amino acids, amino acid is the monomer of protein. बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। और ये यहां पे तो ये मोनोमर है प्रोटीन का, प्रोटीन पॉलीमर है amino acids का। पहली चीज क्लियर है, बातें बिल्कुल क्लियर। अब बड़ा ही बेसिक सी बात चीज हम लोग यहां पे और देख लें, बिल्कुल इसको अगर नहीं समझ में आया तो बिल्कुल अभी देखो स्ट्रक्चर से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, बहुत जरूरी है। देखो amino acids होता कैसा है, amino acids. तो amino acids का बेसिक स्ट्रक्चर की बात करूं मैं, बेसिक स्ट्रक्चर जो सब में पाया जाएगा, तो देखो नाम जुड़ा हुआ अमीन और एसिड, ठीक है। तो यहां पर एक कार्बन होता है, उसके साथ एसिड यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड जुड़ा हुआ होता है, सी ओ ओ एच। कुछ बुक्स में या कुछ जगहों पे तुम लोगों को ये इस तरह से दिखा दिया जाएगा, डबल बॉन्ड ओ और ओ एच, डिपेंड करता है, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसको अभी बंद करके दिखाता हूं, चीजें फिर आगे क्लियर करेंगे। फिर एक लगा होता है हमारे पास एच ग्रुप, एक लगा होता है यहां पर आर। ये जो आर होता है, यही आर लगातार क्या होता है, चेंज होता रहता है। यही आर कभी एच बन जाएगा तो एक अलग अमीनो एसिड हो जाएगा, यही आर कभी सी एच थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। और एक तरफ क्या लगा हुआ है मेरे पास, एन एच टू। तो ये लगा हुआ है अमीन ग्रुप और ये लगा हुआ है एसिड, तो क्या बना ये अमीनो एसिड। समझते हैं ना बात को। अब जिस कार्बन से फंक्शनल ग्रुप लगा होता है, देखो ये भी फंक्शनल ग्रुप है और ये भी फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सीखी होगी आईयूपीएसी ऑर्डर, आईयूपीएसी ऑर्डर, ठीक है ना। तो ऑर्डर में जो ग्रुप बड़ा होता है उसके अकॉर्डिंग सारी चीजें होती हैं। तो बड़ा बड़ा मतलब प्रायोरिटी में ज्यादा होता है, तो ये प्रायोरिटी में बड़ा है, तो ये जिस कार्बन से लगा हुआ है ये कार्बन क्या बन जाता है, अल्फा। इस कार्बन को हम लोग क्या कहेंगे, अल्फा। जैसे मान लो सपोज यहां पे लगा होता है सी ओ ओ एच, एक कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, ठीक है ना। तो जो इसके साथ वाला कार्बन होता है वो अल्फा, इसके बाद वाला बीटा, इसके साथ वाला फिर गामा, अल्फा बीटा गामा। तो ये कार्बन क्या हो गया, अल्फा हो गया। अल्फा कार्बन पर ही अमीन ग्रुप लगा हुआ है। देखो जो बातें बता रहा हूं सब आगे लिखी हुई आएंगी, वहां पे समझाऊंगा नहीं, डायरेक्ट बातें यही हो जाएंगी, ठीक है ना। तो अल्फा कार्बन पे ही क्या लगा होता है, अमीनो लगा हुआ है। तो ये मेरा क्या कहलाता है, इसको हम लोग बोलते हैं अल्फा amino acids. अब होता क्या है, हमारी बॉडी में जितने भी प्रोटीन तोड़े गए उनके अंदर अमीनो एसिड को देखा गया, सब में अल्फा पाए गए, बीटा भी होते हैं लेकिन बीटा मिले नहीं हमारी बॉडी में। तो हमारी बॉडी में जो जितना भी अमीनो एसिड है उसको चाहे हम सिंपल अमीनो एसिड बोलते हैं, यानी कि अमीनो एसिड बोलने का मतलब है वो सारे के सारे क्या है, अल्फा अमीनो एसिड्स। याद रखना ये बात को, क्लियर है। तो सारे के सारे क्या हो गए, अल्फा। अल्फा का मतलब क्या होता है, आईयूपीएसी से समझाया मैंने, बेसिक नॉलेज थी ये, ठीक है। अब देखो यहां पर होगा क्या, एक चीज ये क्लियर होगी, अल्फा क्यों कहा जाता है, बेसिक स्ट्रक्चर इसका अब समझ में आने लगा होगा, ठीक है ना। This is the basic structure.
अब देखो यहां पर होता क्या है, ये जो आर होता है ना, ये आर मेरा यहां पर क्या बदलता रहेगा, कभी ये आर की वैल्यू एच हो जाएगी, कभी सी एच थ्री हो जाएगी, सब दिखाऊंगा अभी, कभी ये वैल्यू सी टू एच फाइव हो जाएगी, कभी ये बेंजीन बन जाएगा। जैसे जैसे आर, ये बाकी का ऊपर का ये स्ट्रक्चर सेम रहेगा सारे amino acid में, यानी कि ये इतना स्ट्रक्चर सेम रहेगा सबके अंदर। इतना स्ट्रक्चर की बात करूं मैं तो इतना स्ट्रक्चर सब में क्या रहने वाला है, सेम, ये सब में सेम रहेगा, ठीक है ना। अब ये जो आर है, आर ही बदलता है, आर के बदलने की वजह से amino acid मेरे बदल जाते हैं। बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब बात करेंगे जो मैंने बात की थी, क्या बोला था मैंने कि amino acid से जुड़ करके क्या बनते हैं, proteins बनते हैं। खैर इसको वहां समझाना चाहिए, लेकिन यहां बता देता हूं, सेकंड लेक्चर जो आएगा अपना स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन, वहां पे पेप्टाइड्स के बारे में बातें होंगी, लेकिन समझ लेते हैं कि अब यहां पे देखो क्या है, बेसिक सा और कॉन्सेप्ट समझे। यहां पर इसको मैं थोड़ा सा हटा देता हूं, इसको किनारे कर देते हैं, ठीक है। अब देखो जरा यहां पर अब होता क्या है, ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया। एक amino acid इस तरह से आएगा, N H two C H कोई आर मान लेते हैं यहां पर, सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच। दूसरा amino acid सेम भी हो सकता है, अलग भी हो सकता है, मान लेते हैं, ठीक है, प्लस एच। अब ये जो एच है ना, एन एच टू का एच में एक एच अलग कर दे रहा हूं, साथ में एन और एक एच को साथ कर दे रहा हूं मैं, जिससे कि चीजें हमारे पास समझने में आसानी रहे। मान लेते हैं ये कोई आर वन होगा, ये कोई are to होगा, दोनों आर अलग अलग है, सेम भी हो सकते हैं, डिपेंड करेगा। तो होता क्या है, एक amino acids का कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ग्रुप, एसिड वाला ग्रुप, दूसरे का अमीन वाले ग्रुप, ये दोनों आपस में क्या कर जाते हैं, मिल करके ये क्या निकला यहां से, वाटर मॉलिक्यूल यहां से बाहर निकल जाएगा। क्या बाहर निकल गया, वाटर मॉलिक्यूल। अब यहां पर क्या रह जाता है, ये सी डबल बॉन्ड ओ ये निकल गया और एन और एच। तो एक्चुअल में ये जो बॉन्ड यहां बन के तैयार हो गया, देख पा रहे हैं इस तरीके से ये वाला बॉन्ड है ना, this is the, this bond is called peptide bond, this bond is called peptide bond. इसी बॉन्ड को क्या बोलते हैं, पेप्टाइड। अब देखो मोनोपेप्टाइड में एक बॉन्ड है, एक और होगा यानी कि तीसरा जुड़ जाएगा तो डाइपेप्टाइड, दो पेप्टाइड हो जाएंगे, दो बॉन्ड हो जाएंगे। तो पेप्टाइड बॉन्ड किसका किससे मिलके बनता है, एसिड और अमीन से मिलके बनता है। क्लियर होगी बातें? Peptide bond I think clear हो गया होगा। तो ये कुछ बेसिक बातें थी जो आगे इसमें आती रहेंगी, हम समझते रहेंगे। अब मैं यहां पे देख सकता हूं कि यहां पर ये जो पेप्टाइड बॉन्ड बना हुआ है, इसको कई बार ऐसा भी लिखा जाएगा, ठीक है, हम्म, जैसे यहाँ पे डबल बॉन्ड है ना, ये, ये डबल बॉन्ड, इसको हम कई बार ऐसा कर देते हैं, कार्बोनिल हो जाता है एक्चुअली ये, है ना, डबल बॉन्ड हो। ये कौन सा ग्रुप है? कार्बोनिल ग्रुप कहते हैं इसको हम लोग। क्या बोलते हैं? कार्बोनिल ग्रुप बोलते हैं इसको हम लोग, ठीक है ना। तो ये कुछ बेसिक बातें थी, ये तो इतना आना ही चाहिए, इतना अगर नहीं आता है तो proteins के कुछ क्वेश्चंस करने में दिक्कत आ सकती है। अमीनो एसिड का बेसिक बात समझ में आ गई होगी, कुछ और बातें आएंगी समझेंगे। बेसिक स्ट्रक्चर दिमाग में सेट, दो अमीनो एसिड कैसे जुड़ते हैं, वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। अब वाटर मॉलिक्यूल जब बाहर निकल गया तो जो बचा हुआ पार्ट है उसको हम लोग कई बार रेसिड्यू बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? रेसिड्यू। तो अब जो ये है हम यहां कह देते हैं कई बार amino acid residue, amino acid residue बोल देते हैं। रेसिड्यू मतलब जो चीज बची हुई है, तो वाटर मॉलिक्यूल निकलने का जो बच गया वो रेसिड्यू बोल दिया गया। ये अमीनो एसिड हो गया, ठीक है ना। ये मोनोमर, अब ये ऐसे जुड़ते जुड़ते तो पचास साठ सौ हो जाएंगे, हजार हो जाएंगे, तो वो जो पूरी चेन बनके तैयार हो जाएगी उसको हम लोग क्या बोलेंगे? प्रोटीन बोल देंगे। वो समझेंगे प्रोटीन का भी क्या सीन है, अभी उसको भी समझेंगे अभी हम लोग। तो मेरे ख्याल से अमीनो एसिड का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग यहां पे देखो डेफिनेशन पढ़ते हैं, बड़ा मजा आएगा अब, ठीक है, समझते हैं बात को। Amino acids are the group of organic molecule, organic मतलब जिनके अंदर कार्बन होते हैं, that consist of basic amino group. अच्छा, अमीन कैसा होता है? NH3 dot, है ना, ये मेरा कैसा ग्रुप है? बेसिक है, ये बेसिक इन नेचर होता है, लोन पेयर में लुईस बेस है ये। And an acidic carboxyl group, COH group, ये कैसा होता है? एसिडिक होता है। क्यों एसिडिक होता है? क्योंकि समय पड़ने पर ये अपने अंदर से ये H plus ion को रिलीज कर देगा, तो ये एसिडिक हो गया। तो amino acids are group of organic molecule that consist of basic amino group, amine NH2 and acidic carboxyl group COOH and an organic R group. अब देखो ये आर ग्रुप के बारे में बात आई, ठीक है, ये कैसा है? ये भी ऑर्गेनिक है, कार्बन कंटेनिंग होता है, एक आर ग्रुप होता है, और इसी को हम लोग साइड चेन भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? Side chain. That is unique, unique मतलब अनोखा, बिल्कुल अलग होगा टू ईच अमीनो एसिड। जितने भी अमीनो एसिड्स होते हैं उन सब में ये आर की वैल्यू अलग होगी। दिखाता हूं अभी देखो। The term amino acid is short for alpha amino या अल्फा कार्बोक्सिलिक एसिड। एक्चुअल में नाम क्या है? अल्फा अमीनो कार्बोक्सिलिक एसिड, ये नाम है, तो हम लोग बोलते हैं अल्फा अमीनो एसिड, कार्बोक्सिलिक गायब कर देते हैं। अब अल्फा क्यों बोलते हैं वो बात ही मैंने समझाई यहां पर, सारे सारे अल्फा ही मिले इसलिए अब जनरली हम अल्फा ही बोलते हैं या बोल देते हैं। अब समझो यहाँ पे आर का कॉन्सेप्ट समझा देता हूं, स्ट्रक्चर फिर समझते हैं। देखो मैंने स्ट्रक्चर दिया बड़ा थोड़ा सा बड़ा बड़ा, ये अमीनो ग्रुप, कार्बोक्सिल ग्रुप, ठीक है, this is the amino group, carboxyl group, ये एच लगा हुआ है, साइड में साइड चेन आर लगी हुई है। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे मैंने सारे जितने amino acids बहुत सारे पाए जाते हैं इस पूरी दुनिया में, हमारी बॉडी में केवल कितने हैं? ट्वेंटी हैं। कितने हैं? ट्वेंटी। अब जरा बात को बहुत कायदे समझना, जहां ज्वाइंट होता है क्या होता है? कार्बन, एक तरफ सी ओ एच, एक तरफ एन एच, एच होता है ये, इतना स्ट्रक्चर तो कॉमन बताया था। अब क्या लग गया आर की जगह पे, मैंने जैसे ऊपर बताया था आर की जगह पे क्या लग सकता है? एच भी लग सकता है। तो यहां पर इस बार आर की जगह पे क्या लगा हुआ है? एच लगा हुआ है। सबसे सिंपल होता है ये, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ग्लाइसिन। अब देखो यहां पे अब क्या है? एच नहीं दिखाया, ये कार्बन बीच में, इसमें एक तरफ एच और लगा लो, तो इतना स्ट्रक्चर तो सब में सेम ही रहने वाला है, है ना। इस बार क्या लगा, ये सी एच थ्री लग गया आर की जगह पर, तो एलानाइन। अब देखो यहां पर क्या लग गया, अब देखो यहां पर एक एच है ना, वो एच अंडरस्टूड है। अब ये वाला पार्ट आ गया, यहां पर क्या है? सी एच टू, यानी कि अल्कोहल लगा हुआ है। अब देख सकते हैं यहां पर ये वाला पार्ट अलग हो गया, ये वाला पार्ट अलग, मतलब इतना पार्ट सब में सेम मिलेगा। ये एस लग गया, एस सल्फर भी लगता है, थायोल। अब हम यहां देख सकते हैं, ठीक है, इतना पार्ट सेम है, वेलाइन में आ गया। आगे आए तो ये देखो, ये यहां पर क्या आ गया, एक हेट्रोसाइक्लिक रिंग आ गई है। ये पार्ट देख रहे हैं यहां पर, ये क्या हो गया, ये एन, ये यहां पर सी लगा हुआ है, ये एन, और यहां पर एक रिंग बन गई है, तो ये प्रोलाइन आ गया ये, है ना, हेट्रोसाइक्लिक रिंग होती है ये, क्या होती है, हेट्रोसाइक्लिक रिंग। इस एन यहां पर क्या हो रहा है, यूटिलाइज हो रहा है। एरोमेटिक बेंजीन रिंग आ गई, तो ये एरोमेटिक amino acids हैं। देखो यहाँ पे नाम भी है, सबसे छोटे हैं, स्मॉल, ये न्यूक्लियोफिलिक होते हैं, न्यूक्लियस पे अटैक करने वाले होते हैं, ठीक है। देन हाइड्रोफोबिक, ये पानी से भागेंगे, valine, leucine, isoleucine, methionine, proline, ठीक है। देन एरोमेटिक, जिनके अंदर बेंजीन रिंग पाई जाएगी, ये पक्के एक दो याद रख लेने हैं, phenyl alanine, tyrosine, tryptophan. Then acidic, जो एसिडिक होते हैं, अब एसिडिक क्यों है खुद सोच लो, एक मोटा मोटा एक जैसे नहीं बच्चों से समझने का आता है, अच्छा यहाँ पे दो एसिडिक ग्रुप लगे हुए हैं भैया, इसीलिए क्या हो गया, ये एसिडिक हो गया। यानी कि ऐसे स्ट्रक्चर जिनमें एसिडिक ग्रुप ज्यादा होंगे, सी ओ एच, वो एसिडिक हो जाएंगे, ठीक है। ग्लूटामिक एसिड देखो यहाँ पर एक सी ओ एच ग्रुप ये लगा हुआ है, एक ग्रुप ये लगा हुआ है, दो ग्रुप लगे हुए हैं, तो एक्स्ट्रा हो गया एसिड। आगे आए तो amide, C O N H two, amide क्या होता है, सी ओ एन एच टू है ना, तो ये अमाइड हो गए। देन बेसिक, अब यहां पे देख सकते हैं हम लोग अमोनिया, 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 तीन तीन अमीन लगे हैं, तो बेसिक इन नेचर हो गया ये। यहाँ पे देखो एक दो, ये भी बेसिक हो गया, एक दो तीन चार, यहाँ चार लगे हुए, ये भी बेसिक हो गया। तो ये इस तरह से हमने यहाँ पे दिखा रखे हैं पूरे ट्वेंटी ट्वेंटी कि किस तरीके से केवल आर के चेंज होने की वजह से, केवल आर, बाद बाकी इतना स्ट्रक्चर सब में देखोगे, सब में इतना स्ट्रक्चर क्या मिलेगा, सेम मिलने वाला है। ये बात मेरे ख्याल से बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब पढ़ लें, रीड कर ले, अब क्या रहेगा, रीड रीड करना रह गया, स्ट्रक्चर समझ में आ गया, फिर रीड करना रह गया, डेफिनेशन होगी हमारी क्लियर। अब क्या कह रहा है, each molecule contains a central carbon C. अब इसी को एक्सप्लेन कर रहा है भाई, हर एक मॉलिक्यूल में एक सेंटर सी होता है, कॉल्ड द अल्फा कार्बन। भाई यही अल्फा हो गया ना, क्यों? क्योंकि सी ओ एच इससे लगा हुआ है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अल्फा बोल देते हैं, ठीक है। टू विच बोथ, जिस पर दोनों एन अमीनो एसिड, एक amino group and carboxyl group है ना, दोनों ये कार्बोक्सिल हो गए, ये दोनों अटैच हो रखे हैं। द रिमेनिंग टू बॉन्ड, जो बचे हुए दो बॉन्ड हैं, ठीक है, of the alpha carbon atom are generally satisfied by hydrogen atom and the R group. हो गया, देखो इसी को ये स्ट्रक्चर समझ लिया तो बस फिर ये याद थोड़ा ना करना है, ये थोड़ा ना याद करेंगे, तो समझने के लिए है हमारे, है ना, कि इसी को रटते बैठे भाई इसको पढ़ ले, इसी स्ट्रक्चर को तो यहाँ एक्सप्लेन किया गया है, लिख लेंगे खुद से, बात समझ में आ रही है ना। ये <laughs> ठीक है, काट दिया मैंने, ये थोड़ा एक्साइटमेंट ज्यादा हो गया तो, बट हाँ ये लिखना मतलब बता रहा हूं मैं कि चीजें रटनी नहीं है, समझनी है, समझ लोगे तो बड़ा आसान है। The amino acid differ from each other in particular chemical structure of R group. जो amino acid होते हैं डिफर होते हैं फ्रॉम ईच अदर, एक दूसरे से, इन पर्टिकुलर केमिकल स्ट्रक्चर, जो अपने स्ट्रक्चर में फ्रॉम द आर ग्रुप। अभी मैंने दिखाया सब में आर ग्रुप अलग हो जाते हैं, सबकी नेमिंग अलग हो जाती है, सब अलग अलग हो जाते हैं। The formula of general amino acid, ये जनरल amino acid का फॉर्मूला आ गया, और जो सारे amino acid हैं उनके आर बदलते रहे, ये मैंने यहाँ दिखा दिया, याद करने की जरूरत नहीं है, कुछ बेसिक बेसिक एक दो याद रख लेना, जैसे कि एरोमेटिक थोड़े इंपॉर्टेंट है, तीनों याद रखना है एरोमेटिक, और सबसे ग्लाइसिन पक्का याद रखना है क्योंकि इसमें एक खासियत आने वाली है अभी, कायरलिटी वाली बात आएगी, ये कायरलिटी नहीं दिखाता है। कायरलिटी क्या होती है याद आ रहा है कुछ, नहीं आ रहा कोई बात नहीं, हम याद दिला देंगे। नाउ क्लासिफिकेशन, फिर कह रहा हूं, मैंने क्लास पहले भी कहा क्लासिफिकेशन ना कई तरीके से है, क्लासिफिकेशन ऑफ amino acid, ठीक है। तो यहां पर एक क्लासिफिकेशन क्या है, based on chemical nature. Chemical nature मतलब एलिफेटिक, स्ट्रेट चेन। एलिफेटिक क्या होते हैं, जो स्ट्रेट चेन वाले होते हैं। स्ट्रेट चेन कैसे हैं, ये देखो, ये एलिफेटिक है, ये एलिफेटिक नहीं है, ये एलिफेटिक है, ये एलिफेटिक है, ठीक है, ठीक है, ये एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है। तो एलिफेटिक जो स्ट्रेट रहते हैं और जिनमें रिंग वगैरह आ जाती है वो एलिफेटिक नहीं रह जाते हैं फिर। Then aromatic, phenyl alanine, tyrosine aromatic वाले आ गए। देन हेट्रोसाइक्लिक में इकलौता कौन है, प्रोलिन। याद रखेंगे हेट्रोसाइक्लिक में इकलौता कौन है हमारे पास, प्रोलिन। इकलौता कौन है हमारे पास हेट्रोसाइक्लिक में, वो रहा प्रोलिन, है ना। केवल इकलौता एक ऐसा है जिसमें रिंग के अंदर ही एन आ गया है, रिंग के अंदर ही एन आ गया, तो हेट्रोसाइक्लिक। नाउ एलिफेटिक का ही मेन है, इसी में न्यूट्रल होते हैं। न्यूट्रल मतलब जिनके अंदर अमीन और हम कह सकते हैं एसिड ग्रुप बराबर होंगे। एसिडिक होते हैं, अल्कलीन होते हैं और amino acid with sulphur containing होते हैं। ये याद रख लेंगे सल्फर वाले, हेट्रोसाइक्लिक और सल्फर कंटेनिंग याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सिस्टीन, सिस्टाइन और मिथियोनाइन, सिस्टीन, सिस्टाइन और मिथियोनाइन, क्लियर है।
अब जो दूसरा क्लासिफिकेशन हम लोगों ने कर रखा है वो क्लासिफिकेशन है हमारे ऊपर बेस्ड ऑन न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट। ठीक है, न्यूट्रिशन मतलब अमीनो एसिड की हमें जरूरत क्या है। कुछ अमीनो एसिड ऐसे होती है जो हमारी बॉडी खुद से बना लेती है, हम खाना खाएँ अन्यथा ना खाएँ वो बॉडी खुद बना लेती है। जब खुद ही बना ले रही है, खाना खाने की जरूरत ही नहीं है, तो जरूरत ही नहीं है ना उनकी, तो नॉन इसेंशियल हो गए, जरूरत ही नहीं है। और जो खाना खाने के बाद खाने से ही मिलेंगे वो भाई जरूरी है, यानी कि उन जरूरी वालों के लिए हमें खाना खाना पड़ता है, तो वो इसेंशियल हो गए। तो देखो वही काट है, इसेंशियल और नॉन इसेंशियल। ये क्या आ गया, essential. These amino acid can not be synthesized in the body, body के अंदर नहीं बनते हैं ये, and have to be present essentially in diet, उसको डाइट में होना जरूरी है। एग्जाम्पल क्या है, valine, isoleucine, leucine, lysine, methionine, याद कर लेंगे, threonine, tryptophan and phenylalanine. Semi essential, this amino acid can be synthesized in the body but a rate of synthesis is lesser than the requirement. इनको हमने सेमी इसेंशियल बोल दिया, तो कहीं ना कहीं ये हमारे पास इसेंशियल में आ जाते हैं। नॉन इसेंशियल में क्या है, यहां पर क्या है, जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी रफ्तार से नहीं बन पा रहा है, है ना, चाहिए 10 ग्राम, बन रहा है 2 ही ग्राम या 5 ग्राम, तो कहीं ना कहीं बाहर से लेना पड़ता है। Non essential, these amino acid are synthesized in the body, हमारी बॉडी में खुद से बन जाते हैं जितनी जरूरत है। Thus their absence in the diet does not adversely affected the growth, हम खाने में अगर वो अमीनो एसिड नहीं भी मिल रहा तब भी काम चल जाएगा। एग्जाम्पल क्या है, glycine, alanine and other remaining amino acid, इनके अलावा जो बच गए वो ये हैं। तो इस तरह से हम देख सकते हैं मोटा मोटा अगर हम लोग इसको ब्रेक कर दें तो इसेंशियल अमीनो एसिड 10 हैं और 10 ही हमारे पास नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं। क्लियर है, नाम यहाँ पर याद कर सकते हो। थोड़ा सा आते हैं हम लोग अब बात करते हैं, दो टॉपिक और हैं इसमें, कायरैलिटी और एसिड बेस प्रॉपर्टी। तो कायरैलिटी का मतलब क्या होता है, मेरे ख्याल से कायरैलिटी के बारे में बातें हम लोग पहले भी कर चुके हैं। कायरैलिटी क्या होती है हमको पता है, कोई भी ऐसा केमिकल है ना जो जब सोल्यूशन में होता है तो यहां से जब प्लेन पोलराइज्ड लाइट को यहां से मैं छोड़ता हूं तो या तो उसको लेफ्ट रोटेट करा देगी या वो राइट रोटेट करा देगी। पढ़ चुके हैं ना सारी चीजें हम लोग, ठीक है। तो यही क्या है, ऐसे ही कंपाउंड को हम लोग क्या बोलते हैं, कायरल कहते हैं। और जो ये प्रॉपर्टी शो कहते हैं करते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, कायरैलिटी। अब कौन ऐसा शो करता है, ऐसे कार्बन जिनकी चारों बॉन्डिंग, मान लो जैसे यहाँ पे मान लो एच लगा है, यहाँ सी एच थ्री लगा हुआ है, यहाँ सी एल लगा हुआ है, यहाँ बी आर लगा हुआ है, ऐसे कार्बन जिनके चारों बॉन्ड पे अलग अलग मॉलिक्यूल लगे हुए हैं या एटम लगे हुए हैं, वो कार्बन कैसा होता है, कायरल होता है। वो कार्बन कैसा होता है, कायरल। तो हम लोग यहाँ बहुत अच्छे से देख सकते हैं, केवल इसको देखें, यहां पर इस कार्बन पे दोनों एच सेम है, इसके अलावा कोई भी कार्बन, अल्फा कार्बन की बात कर रहा हूं मैं, कोई भी अल्फा कार्बन ऐसा नहीं है जिसके क्या है दो बॉन्ड या दो से ज्यादा बॉन्ड सेम हो, सब में अलग है। इसीलिए इसको छोड़ के, ग्लाइसिन को छोड़ के सब के सब क्या है, कायरल है, सब ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करेंगे। कायरल मतलब शो करते हैं क्या, ऑप्टिकल एक्टिविटी।
अब क्या होता है ऑप्टिकल एक्टिविटी? ऑप्टिकल एक्टिविटी का मतलब लाइट के लिए कैसे हैं ये, सेंसिटिव होते हैं, यानी कि लाइट को ये लेफ्ट या राइट में रोटेट करवा सकते हैं, उनको ही हम लोग क्या बोलते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव बोलते हैं। कायरलिटी बात समझ में आई, आगे आते हैं। All the amino acid except glycine are chiral molecule, ये कायरल होते हैं। That is they exist in two optically active asymmetric form called enantiomer, है ना। एक को हम, अ, डेक्स्ट्रोरोटेटरी बोलते हैं, एक को हम लीवोरोटेटरी बोलते हैं, और उन दोनों को मिला करके हम आपस में क्या बोलते हैं, इनएंशियोमर बोलते हैं। That are the mirror image of each other. ये एक दूसरे की क्या होती है, मिरर इमेज होती है। मिरर इमेज का क्या मतलब है कि इसमें जैसे मान लो इसको मैं यहां रख दूं तो यहां पर ये क्या बनेंगी, C H three C H C L और बी आर। ये ऐसे तो मिरर, मिरर इमेज है, लेकिन रोटेट करा देंगे तो एक के ऊपर एक नहीं आएंगे, है ना। एक को मैं ऐसे पकड़ लूं, इसको घुमा दूं और लेके आऊं इसके ऊपर, तो एक के ऊपर एक नहीं आएंगे, बट ऐसे क्या लग रहे हैं, ये मिरर इमेज लग रहे हैं। One enantiomer is designated as D dextrorotatory and other is L levorotatory, जो लेफ्ट साइड में रोटेट कराता है लाइट को। क्लियर है बातें। It is important to note that the amino acids found in proteins almost always possess only the L configuration. ये भी एक बात यहाँ पे देखो निश्चित हो गई। अ, जो प्रोटीन में पाई जाती है हमारे, वो ज्यादातर सबके सब कैसी होती हैं, ऑलमोस्ट लगभग कैसी है, सबके सब एल हैं, सबके सब लाइट को लेफ्ट साइड में रोटेट कराएंगी। क्लियर है। नाउ एसिड बेस प्रॉपर्टी, कहीं ना कहीं अभी हमने क्लासिफिकेशन में देखा है एसिड और बेसिक और अल्कलाइन होती हैं ये, ठीक है। Another important feature of free amino acid, free जो बंधा हुआ नहीं है, है ना, यानी कि प्रोटीन में नहीं बंधा हुआ है, बंद करके उसने प्रोटीन नहीं बना लिया, फ्री है, is the existence of both a basic and acidic group at the alpha carbon. Alpha carbon पे एसिडिक या बेसिक ग्रुप का होना। Compound such as amino acid that can act as either an acid or base are called amphoteric. और ऐसे amino acid जो एसिड और बेस दोनों की तरह बिहेव करते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक। कॉमन शब्द है, सबको पता होगा, एम्फोटेरिक, जो एसिड और बेस दोनों से रिएक्ट कर जाए। तब basic amino group typically has pKa between 9 to 10। जो बेसिक होते हैं उनका जो पीकेए की वैल्यू होती है 9 से 10 के बीच में होती है। पीकेए ना एक एसिडिक वैल्यू की स्ट्रेंथ होती है। While the acidic alpha carboxyl group has pKa that is close to 2, है ना। जो एसिडिक होते हैं उनका जो P, uh, pKa होता है 2 के बीच में होता है। The pKa of a group is the pH value at which the concentration of the protonated group equal to that of the unprotonated group. कह रहा है the pKa of a group is the pH value. ये एक pH value होता है at which concentration of the protonated group equal to that of the unprotonated, thus at physiological pH. अब यहाँ पे देखो बात क्या हो रही है एक्चुअली, थोड़ी सी यहाँ पे लैंग्वेज घूम गई है।
ये कहना चाह रहा है एक पीएच ऐसा भी आता है हमारे पास, ठीक है, या फिर यूं कह सकते हैं जो हमारा फिजियोलॉजिकल पीएच है, जो हमारा फिजियो बॉडी के अंदर पीएच पाया जाता है वो लगभग कितना है, 7 से 7.4 का है। The free amino acid exist largely as dipolar ions और ज्यूटर आयंस। ये एक ऐसा पीएच होता है जहां पर जो, अ, प्रोटोनेटेड और अनप्रोटोनेटेड दोनों एक साथ एग्जिस्ट करते हैं इक्विलिब्रियम में। कैसे एग्जिस्ट करेंगे? इक्विलिब्रियम में, बताता हूं मैं अभी, ठीक है, क्या मतलब है इसका, चलो इसको देख लेते हैं। अब देखो यहां पर क्या है, अ, ये देख रहे हो जैसे ज्यूटर आयन है ये, ठीक है, और यहीं पर ही अगर मैं यहां बना दूं ये इस टाइप से इक्विलिब्रियम बन जाता है, C H C O O H R और एन एच टू। तो प्रोटोनेटेड और अनप्रोटोनेटेड, ठीक है ना, ये आपस में कैसे रहते हैं, इक्विलिब्रियम कंडीशन में रहते हैं। ये हमारा एक किस पीएच पे रहते हैं और ये पीएच कौन सा है हमारा, ये बॉडी का जो फिजियोलॉजिकल पीएच है जिसपे हमारी बॉडी काम करती रहती है, हमारा ब्लड काम करता है, मेटाबॉलिज्म काम करता है, यानी कि 7 से 7.4। The free amino acids exist largely as, जो अमीनो एसिड है वो ज्यादातर कैसे रहते हैं, वो ज्यूटर आयन की फॉर्म में रहते हैं। कैसे रहेंगे? ज्यादातर ज्यूटर आयन की फॉर्म में रहेंगे। अब ज्यूटर का मतलब क्या होता है, जर्मन में इसको कहा जाता है hybrid ion. A zwitterion carries an equal number of positive and negative charge group. Zwitterion का मतलब होता है एक ऐसा मॉलिक्यूल जिसके ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों बराबर हो। खैर ये अपने मतलब का नहीं है। अब ज्यूटर आयन का मतलब क्या है, यहां पर हम देख सकते हैं कि ये देख रहे हो हमारी बॉडी में फ्री अमीनो एसिड ऐसे रहता है, इस तरीके से नहीं पाए जाएंगे, बहुत कम, ना के बराबर। अब होता क्या है, पीएच अगर क्या हो जाए, कम हो गया तो ये कैटायनिक फॉर्म में आ जाएगा, पीएच अगर बढ़ जाएगा तो ये एनायनिक फॉर्म में आ जाएगा हाई पीएच पे। तो हम देख सकते हैं लो पीएच का मतलब क्या है, H प्लस बढ़ जाएंगे। जब H प्लस बढ़ जाएंगे तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे जो लोन पेयर थे इसके पास वो H प्लस को रिसीव कर लेंगे और प्लस की फॉर्म में आ जाएगा। एट हाई पीएच का मतलब H प्लस गिर गए हैं तो ये अपना H प्लस निकालेगा और ये अपना न्यूट्रल हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो अब क्या कह रहा है, the pH at which zwitterion exist is called isoelectric point. जिस, जिस पीएच पर ज्यूटर आयन एग्जिस्ट करता है, 20 अमीनो एसिड है, हर किसी अमीनो एसिड के लिए पीएच अलग होता है जिस पीएच पे वो लोग ज्यूटर आयन बनाते हैं, थोड़ा बड़ा वेरी करता है। Because at this pH it is electrically neutral. Actual में देखो यहां देखो जितना प्लस उतना माइनस, तो इलेक्ट्रिकली क्या हो गया, न्यूट्रल हो गया। यहां ये पॉजिटिव है, यहां ये नेगेटिव है, तो ऐसा पीएच, तो इसे आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट कहा गया है, जहां पर आइसो इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिसिटी एक जैसी हो गई यानी कि न्यूट्रल हो गया। तो आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट को याद रखेंगे, आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट कुछ नहीं होता है, एक ऐसा पीएच है जहां पर ज्यूटर आयन क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। या ज्यूटर आयन एग्जिस्ट करने के पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोइलेक्ट्रिक। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पर ज्यूटर आयन एग्जिस्ट करेंगे। तो ये ज्यूटर आयन का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है यहाँ पर जो हमें को यहाँ पर पता होना चाहिए। इसके अलावा, अ, इसमें कुछ खास नहीं है, ठीक है। इसेंशियल हमने ये क्लासिफिकेशन यहाँ पे इसका देख ही लिया है। अब इसमें आता है जो एक और चीज हमारे पास जो हमको पढ़नी है, वो है इसका बायोलॉजिकल रोल। क्या है इसका? बायोलॉजिकल रोल। अब बायोलॉजिकल रोल हमारी बॉडी में क्या क्या है, तमाम बातें लिख सकते हो, ठीक है, देख लेते हैं यहाँ पर। Amino acid serve as building blocks of protein. सबसे बड़ा बेसिक तो यही है, अभी भी सिखाया था। मोनोमर होते हैं, इनसे मिलकर क्या बनता है, proteins बनती हैं। तो ये building blocks of protein, protein बनाने में हेल्प करती हैं। Some amino acids are found in free form in human blood. कुछ फ्री फॉर्म में हमारे बॉडी में ब्लड में पाई जाती हैं। They also serve as precursor for hormone. Precursor मतलब जिससे बनती हैं चीजें। हार्मोन भी कहीं ना कहीं क्या होते हैं, प्रोटीन ही होते हैं। तो हार्मोन बनाने में हेल्प करता है, प्यूरिन्स बनाने में हेल्प करता है, पायरिमाइडिन्स, पॉरफायरिन्स। अब ये प्यूरिन और पायरिमाइडिन हमारे डीएनए में जाके लगते हैं, ठीक है, डीएनए वाले में उसको और डिटेलिंग आएगी। Vitamin and biological important amines like histamine, है ना, जो हिस्टामिन होता है एलर्जी क्रिएट करता है, या ध्यान होगा थोड़ी बहुत कुछ बातें हिस्टामिन के बारे में बात हम मास्ट सेल रिलीज करता है, ठीक है, इन सब का प्रिकर्सर है, यानी इन सबको बनाने में हेल्प करता है। Peptides have many important biological function. Okay, अब यहाँ एक वर्ड आ गया पेप्टाइड्स। तीन चार अमीनो एसिड जुड़ जाएंगे तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, पेप्टाइड चेन्स कहते हैं। क्या कहते हैं, पेप्टाइड चेन, है ना। जैसे कि मान लो अमीनो एसिड वन जुड़ गया अमीनो एसिड टू से, तो ये क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड है। फिर आ गया अमीनो एसिड थ्री, फिर आ गया अमीनो एसिड सपोज फोर, तो ये क्या हो गई, एक पेप्टाइड चेन। ये प्रोटीन नहीं है, this is the peptide chain. इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, पेप्टाइड चेन। अब छोटी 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 पेप्टाइड चेन हमारी बॉडी में बहुत सारे काम करता है, करते हैं ये। तो peptides have many important biological function, some of them are hormones, कुछ उसमें हार्मोन्स होते हैं। They are used as antibiotic, ये एंटीबायोटिक की तरह भी काम कर सकते हैं, और एंटी ट्यूमर एजेंट, है ना, जो ट्यूमर को खत्म करते हैं। Some peptides are required for detoxification reaction, कुछ जो पेप्टाइड्स होती हैं वो डिटॉक्सिफिकेशन रिएक्शन में काम करती हैं। तो पेप्टाइड बनी किससे है, अमीनो एसिड से। Some peptide serve as neurotransmitter, कुछ न्यूरोट्रांसमीटर की तरह भी हेल्प करती हैं। न्यूरोट्रांसमीटर उम्मीद है अब समझ में आता होगा, जो हमारे नर्व एंडिंग है, न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन पढ़ चुके हैं ना हम लोग, ठीक है, जो हमारी नर्व एंडिंग है उससे जो निकलता है। Amino acids proline protect living organism against free radical induced damage. अब देखो वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर, प्रोलीन जो है वो फ्री रेडिकल इंड्यूस्ड डैमेज, जो फ्री रेडिकल से डैमेज क्रिएट होता है उससे हमको बचाता है। Some peptides are involve in regulation of cell cycle and apoptosis. कुछ पेप्टाइड सेल साइकिल और एपोप्टोसिस में इन्वॉल्व होते हैं। एपोप्टोसिस पता है, प्रोग्राम्ड सेल डेथ। एपोप्टोसिस क्या होती है, सेल का मरना एक प्रोग्राम तरीके से। फिर अगर हम एक एक, एक की बात कर लें, कुछ यहाँ खास खास मैंने यहाँ पे एक निकाल दिया है, जैसे आइसोल्यूसिन फॉर्मेशन ऑफ हीमोग्लोबिन, है ना, तो भले ऐसे याद ना रहे आइसोल्यूसिन करके तो लिख सकते हो क्या, formation of haemoglobin, prevent muscle wasting in debilitated individual, जो कमजोर लोग होते हैं उसमें मसल को वास्टिंग मतलब खराब होने से रोकता है। Promote healing of skin and broken bones, तो बोन जो टूटे होते हैं उनको हील करने में हेल्प करता है। Valine influences brain uptake of other neurotransmitter.
ब्रेन दूसरे न्यूरोट्रांसमीटर्स को अच्छे से ले सके उसमें हेल्प करता है, ठीक है। Histidine production of red and white blood cells. तो इस तरीके से तमाम इसके फंक्शन है। और बल्कि अगर भूल जाओ तो बॉडी में बहुत सारे काम होते हैं, आठ दस याद कर लो, वरना यहीं से याद करो। फॉर्मेशन ऑफ हीमोग्लोबिन, ठीक है, स्किन और बोन रिपेयरिंग, न्यूरोट्रांसमीटर हो गया, हिस्टिडीन क्या हो गया, red and white blood cells में, लाइसिन इनहिबिट वायरस, वायरस को रोकता है, ठीक है, यानी कि, अ, ट्रीटमेंट ऑफ हर्पिस, हर्पिस जो वायरस इन्फेक्शन होता है, ठीक है। और methionine, uh, increase the antioxidant level, हमारी बॉडी में जो एंटीऑक्सीडेंट का लेवल को बढ़ाता है ग्लूटाथायोन का। फिनाइल एलानिन प्रोडक्शन ऑफ कोलेजन, ठीक है, जो भी एक फाइबर प्रोटीन होता है। Threonine prevent the fatty buildup in the liver, liver के अंदर फैट को बिल्डअप नहीं होने देगा। Tryptophan prevent the fatty buildup in the liver, precursor of key neurotransmitter serotonin, ये सीरोटोनिन का प्रिकर्सर होता है। तो तमाम इसके रोल हैं, जो पसंद हो तुमको वो दस याद कर लो, ठीक है, जो तुमको अच्छे लगे। बात समझ में आ गई, क्लियर है। और ये है हमारा इधर पे mind nurture ऐप का बेसिक फीचर्स कि क्या क्या यहाँ तुमको मिलने वाले हैं, ठीक है। बहुत से बच्चे यहाँ जुड़ चुके हैं, ठीक है, और इस ऐप का फायदा उठा रहे हैं। तो mind nurture ऐप के बारे में चीजें पता ही है, कोई डाउट हो इसके बारे में तो मुझे कॉल करना, ठीक है। और रिवीजन पक्का करते रहो, चीजें रिवाइज करते रहो। जहां एग्जाम्पल है वहां एग्जाम्पल याद करो, जहां क्लासिफिकेशन है वहां पे क्लासिफिकेशंस को फ्लो चार्ट के फॉर्म में धीरे धीरे करके याद करना स्टार्ट करो, ठीक है ना। रिवीजन बहुत जरूरी है, और अगर अच्छे नंबर लाने हैं तो रिवीजन ही करना है, ठीक है। रिवीजन करने का मतलब क्या है, एक बार पढ़ चुके हो फिर रिवीजन करना है, ठीक है ना। और ऐप की चाहो तो हेल्प ले सकते हो, ठीक है। तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। All the best.